ओम नमस्षिवाई दोस्तो जै माता दी आज इस वीडियो में जानेंगे 2021 में पढ़ने वाली नाक पंचमी के दिन भूल कर भी कौन से ऐसे कारी है जो नहीं करने चाहिए असूब फल मिलता है इनका जैसे की नाक पंचमी इस बार सुक्रवार के दिन मनाई जा रही है 13 अगस् नाक पंचमी के दिन भगवाण शीव और उनके गण नागों की पूजा का दिन माना जाता है वेद सास्त्रों में भी इस दिन का बड़ा महत बताया गया है नाक पंचमी के दिन भगवान आशुटोस का रुधराविशे करने से कई संकट कट जाते हैं लेकिन इस दीन कुछ बात है विसेश रूप से आपको ध्यान में रखनी चाहिए जो कारे आपको बिल्कुल भी इस दिन नहीं करने चाहिए कहा जाता है भगवान नागदेवता इससे नाराज हो जाते हैं साथ ही सबसे पहले जो वर्जित कारे है वह इस प्रकार है जमीन की खुदाई कभी भी इस इस दिन नहीं करनी चाहिए ऐसा करना असूब माना जाता है जमीन के अंदर नागदेवता का वास होता है बिल इत्यादी हो सकते हैं और कहानी में भी जैसा वर्णित है इस दिन पूर्ण रूप से जमीन की खुदाई और साथ ही हल जोतना वर्जित माना गया है वही पंचमी के दिन पूर्ण रूप से यह भी माना जाता है कि सुई में धागा इत्यादी नहीं डालना चाहिए असूब माना जाता है हाँ जिसका सिलाई का काम है जैसी कि कहा जाता है कर्म ही पूजा है वह कारी कर सकता है परन्तु आप जिनके जो घर पर महिलाएं विसेश र पूर्ण रूप से इस कारे को नहीं करें कि सिलाई कड़ाई इत्यादी का कारे कर दिया इसके पश्चात इस दिन आग पर तवा और लोहे की कड़ाई और कांसे के बरतनों में खाना भी पूर्ण रूप से वर्जित माना गया है साथ ही अगर आप इस दिन ब्रत करते हैं त तो दिन में सोना पूर्ण रूप से वर्जित माना गया है नाग पंचमी के दिन इसके साथ ही मीठ मांस सराव इत्यादी पूर्ण रूप से नाग पंचमी के दिन वर्जित माना गया है भगवान शिव और माता पारवती और साथ में भगवान नाग देवता का यह दिन होता ह तो इस दिन पूर्णरेव से जुट बोलना चुगली करना इत्यादी वर्जित माना गया है इस दिन विसेश रूप से भगवान शिव का पंचामरत से अभिशेक कराएं नागों को विसेश रूप से दूद पिलाएं उनको जंगल इत्यादी में छोड़ना विसेश रूप से नाग देवता की पूजा अर्चना करनी चाहिए उनको बचाने का जहां तक संभव हो सके प्रियास करना चाहिए यह दिन समस्त बाधाओं को दूर करने वाला होता है अगर इस दिन छोटे छोटे से उपाई किये जाएं तो जीवन में समस्त कारे बनते चले जाते हैं शिव पुराण में वरनीत यह मंत्र आप नाग पंचमी के दिन किसी मंदिर में बैठकर या घर के मंदिर में एक माला या अपनी इच्छानुसार जितना आपसे हो पाए इस माला का जाप अवश्य करे वह मंत्र है ओम नव कुलाए विद मही विस दंताए धी मही तन्नो प्रचो दयात यह मंत्र अपने आप में अद्भूत होता है जो भी चातक सचे मंद से इस मंत्र का जाप करते हैं भगवान शंकर साथ में नाग देवता उसके समस्त जीवन के कस्टों का हरड कर लेते हैं साथी जो भी उसके जीवन की इच्छा हो वह अवश्य पूर्ण करत हो तो चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें राधे राधे